आशा करते हैं कि सबकी पढ़ाई अच्छी चली हो, चल रही होगी, क्योंकि जिस तरीके से आप रिस्पांस दे रहे हैं वो बहुत ही फाइन रिस्पांस है और पॉजिटिव साइन है कि NEET के अंदर हमारी रैंक बहुत अच्छी आएगी। बस लगे रहिए। CHALLENGER SERIES और MASTER SERIES दोनों के क्वेश्चंस बार-बार रिवाइज करिए, जितनी बार हो सके उतनी बार रिवाइज करिए, क्योंकि रिवीजन से एक तो कॉन्फिडेंस आपका बढ़ेगा और तुम देखोगे बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे तुम्हारे NEET एग्जामिनेशन के पेपर में मिलेंगे, तो वहाँ पर तुमको बहुत बड़ा फायदा मिलेगा। इसलिए लग जाइए, जुट जाइए बगैर समय बर्बाद किए हुए। और जैसा कि तुम्हें मालूम है कि MASTER SERIES चैप्टर वाइज हमको तैयार कराती है, तो हम चैप्टर वाइज भी बहुत स्ट्रांग हो रहे हैं और जो लोग सीरियसली ले रहे हैं उनकी तो बहुत अच्छी तैयारी हो रही है और जो जवाब देते हैं उससे लगता है कि वास्तव में चैप्टर वाइज लोग तैयार कर रहे हैं, इसीलिए इतने बढ़िया जवाब आ रहे हैं। और कुछ दूसरी बात, अगर जो MASTER SERIES की बात करते हैं तो MASTER SERIES हमको पूरी बायो के एक साथ क्वेश्चंस मिलते हैं देखने को और दोनों सीरीज लाइव है। MASTER SERIES 12 से 1 चलती है और CHALLENGER SERIES 7 से 8 चलती है शाम को, और दोनों फ्री ऑफ कास्ट है। और NEET के इतिहास में ये पहली बार ऐसा हो रहा है। और सबसे बड़ी बात, महा मैराथन क्लास शुरू होने जा रही है 21 तारीख संडे को। 21 मार्च से स-, 21 मार्च को संडे है और संडे 7 बजे से महा मैराथन क्लास शुरू होगी। इसमें 500 क्वेश्चन का टारगेट है। 500 क्वेश्चन 5 घंटे में क्वेश्चंस करना है सभी को। इस तरीके से 21 तारीख के बाद हर संडे को 500 क्वेश्चन का हम रिवीजन करेंगे जम करके, जैसे बहुत अच्छी तैयारी हमारी बायो की हो जाएगी। मतलब हर कदम हमारा तुम्हारी सफलता के लिए होगा, तुम्हारी प्रोग्रेस के लिए होगा। इसलिए जम करके आप मेरा साथ देते रहें और हम ऊंचाइयों की तरफ छूते रहें। दूसरी बात, जो भी चैनल के ऊपर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लीजिए, वीडियो को अपने अपने ग्रुप में <clears throat> शेयर कर लीजिए, क्योंकि जब क्वेश्चन कराना शुरू करते हैं तो बिल्कुल समय नहीं मिलता है। और सभी लोग बहुत अच्छा आंसर दे रहे हो, जितनी तारीफ कर रहे हो उतनी कम। और तुम्हें मालूम है CHALLENGER SERIES 8 करा चुके हैं, आज 90 नंबर की CHALLENGER SERIES हम कराने जा रहे हैं। और सभी को मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, सब बहुत अच्छा करें और आज गलतियां कम से कम करना है, ये ठान करके हमको क्वेश्चन करना है।
गलतियां अपने को रिमूव करनी है, गलतियां अलग करनी है और हमें पॉजिटिव साइन की तरफ बढ़ते जाना है। बस यही उद्देश्य लेकर के हम आज की प्रैक्टिस शीट करने जा रहे हैं। आज EVOLUTION के क्वेश्चन है, सभी को बेस्ट ऑफ लक। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। The study of functional anatomy is called. Functional anatomy की स्टडी को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है टेक्टोलॉजी, दूसरा ऑप्शन है histology, next option homology, next option analogy. देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सबसे पहले आंसर किसका आता है। सबसे पहले आंसर आया है सपना का आया है, नहीं, सबसे स्टडी ऑफ फंक्शनल एनाटॉमी की बात की जा रही है तो फर्स्ट का फर्स्ट आंसर सही है। टेक्टोलॉजी कहा जाता है, ना कि एनालॉजी कहा जाता है। टेक्टोलॉजी फर्स्ट का फर्स्ट आंसर सही है और फर्स्ट का फर्स्ट आंसर किसी ने नहीं दिया है, सबके गलत है। स्नेहल पांडे का सही जवाब आया है, वेरी गुड स्नेहल पांडे। तो फंक्शनल एनाटॉमी की स्टडी टेक्टोलॉजी के अंतर्गत की जाती है, सभी का गलत आंसर फर्स्ट का first. Question number two, homologous organ are. Homologous organ क्या होते हैं? पहला ऑप्शन है similar in origin with similar are dissimilar function. दूसरा option similar in origin which are dissimilar in function. Next है dissimilar in origin and dissimilar in structure. Next dissimilar in origin but similar in function. देखते हैं किसका सही आता है। क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट आंसर सही है और क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट आंसर अरपा हसन ने सबसे पहले दिया है। Well done. तो होमोलोगस ऑर्गन क्या होते हैं? वो ऑर्गन जिनकी ओरिजिन सेम होती है, फंक्शन सेम भी हो सकता है और डिफरेंट भी हो सकता है। फर्स्ट आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर तीन आपकी स्क्रीन पर आपके लिए आ चुका है। Which group include homologous organ, मतलब होमोलोगस होमोलोगस ऑर्गन के अंतर्गत कौन कौन से आते हैं? पहला ऑप्शन है horns of cattle, tail of horse and teeth of mammals. दूसरा ऑप्शन है fins of seal, wings of birds and four limb of mans. Next option है wings of butterfly, flying fish and birds. Next option है tentacles of hydra and arms of star fish. देखते हैं तीन का किसका आंसर आता है सही। तीन का इजाज ने सबसे पहले सही आंसर दिया है, तीन का सेकंड आंसर सही है। Well done Ijaz, very good. Question number चार आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। सोच समझ के आंसर दीजिए, गलतियां कम से कम करिए। Which of the following are homologous structure? पहला ऑप्शन है जिंजर एंड स्वीट पोटैटो, दूसरा ऑप्शन है trunk of elephant and hand of chimpanzee, next nail of man and claw of cat, next option है wings of birds and butterfly.
आपसे पूछा गया होमोलोगस ऑर्गन कौन है इनमें से, तो क्वेश्चन नंबर चार, चार का थर्ड आंसर सही है। सबसे पहले अरफा हसन ने आंसर दिया है। वेल डन अरफा हसन, जितनी तारीफ करो उतनी कम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पांच आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, गलतियां कम से कम करना है। Which of the following set of structure include all homologous organs? तो बताइए कौन से सभी होमोलोगस ऑर्गन है। पहला ऑप्शन है wings of bat and wings of bat, pigeon and blue cost. दूसरा ऑप्शन है nematocyst, trichocyst and sporocyst. Next option है handling of handling handling of dog, penguin, kangaroo. Next option है all of the above. Question number पांच का थर्ड आंसर सही है। पांच का थर्ड सबसे पहले किसने दिया है? शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। तुमने सुबह भी बहुत अच्छा काम किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छह, पैरेललिज्म is, parallelism क्या होता है? पहला ऑप्शन है एडाप्टिव डाइवर्जेंस, दूसरा ऑप्शन है adaptive divergence of widely separated species, दूसरा ऑप्शन है adaptive convergency widely different species, next option adaptive convergency of closely relative species. Question number six, question number six का फोर आंसर सही है। सबसे पहले सपना का आंसर आज क्वेश्चन नंबर सिक्स का फोर आंसर सही है और फोर आंसर सबसे पहले सपना का आ चुका है। वेल डन सपना। तो adaptive convergence of closely related group, ये इसका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात आपकी स्क्रीन पर आपके लिए होमोलोगस ऑर्गन एक्सिबिट ऑर्गन्स। पहला ऑप्शन है EVOLUTION, दूसरा ऑप्शन है कन्वर्जेंट EVOLUTION, तीसरा ऑप्शन है डाइवर्जेंट EVOLUTION, नेक्स्ट ऑप्शन है ओरिजिन ऑफ मैमल्स। बताइए जल्दी से बताइए सेवन का क्या होगा? सेवन का थर्ड आंसर सही है। इजाज ने दिया आंसर, वेरी गुड इजाज, बहुत अच्छा कर रही हो। क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर आपके लिए analogous organ are different origin but similar function. दूसरा question common origin and common function, तीसरा option common origin but different function, next option different origin and different function. Question number eight का फर्स्ट आंसर सही है, different origin and similar function. तो एट का फर्स्ट देखते हैं किसने दिया है आंसर सबसे पहले। क्वेश्चन नंबर एट का फर्स्ट सबसे पहले दिया है आंसर शिवांश ने। वेल डन शिवांश, बहुत अच्छा कर रहे हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपके लिए क्वेश्चन नंबर 9। एक क्वेश्चन के लिए 1 मिनट से भी कम समय हम दे रहे हैं। Which pair of organ are analogous in nature? कौन सा ग्रुप पेयर एनालोगस है? Gills of fishes and gills of prawn. दूसरा ऑप्शन है arm of man and limbs of horse. Next question है, ऑप्शन है arms of frog and ear of rabbit. Next option है wings of bat and flippers of seal. बताइए कौन से आर्गन एनालोगस है? क्वेश्चन नंबर 9 का फर्स्ट आंसर सही है। फर्स्ट आंसर सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 9 का शिवांश ने दिया है, gills of fishes and gills of prawn, क्योंकि दोनों का काम होता है रिस्पायरेशन का। ओरिजिन दोनों की अलग-अलग होती है, तो 9 का फर्स्ट आंसर सही है, एनालोगस आर्गन है। क्वेश्चन नंबर 10, analogous organ are also known as, analogous organ का दूसरा नाम क्या है? पहला ऑप्शन है होमोलोगस, दूसरा ऑप्शन है होमोप्लास्टिक आर्गन, तीसरा ऑप्शन है वेस्टिजियल आर्गन, नेक्स्ट ऑप्शन है none of these. Time start हो चुका है तुम्हारा। क्वेश्चन नंबर 10, 10 का very good very good very good, 10 का सेकंड आंसर सही है। 10 का सेकंड होमोप्लास्टिक आर्गन कहा जाता है। एनालोगस आर्गन का दूसरा नाम है होमोप्लास्टिक आर्गन। 10 का सेकंड सबसे पहले किसने दिया है? 10 का सेकंड शिवांश ने सबसे पहले दिया है। Well done Shivansh, very good. Question number 11 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। Which type of evolution is shown by wings of bat, mosquito and pigeon? किस टाइप का EVOLUTION ये शो करते हैं? पहला ऑप्शन है कन्वर्जेंट EVOLUTION, दूसरा divergent, next option atavism, next option vestigial organ. Question number 11, 11 आपके सामने आ चुका है, आंसर भी आ चुका है। सबसे पहले शिवांश ने दिया है। 11 का फर्स्ट आंसर सही है। वेरी गुड शिवांश, बहुत बढ़िया जवाब दे रहे हो। क्वेश्चन नंबर 12, इजाज एनर्जी को तेज करिए। क्वेश्चन नंबर 12 आपका आंसर आप दीजिए। Evolutionary convergence is a development of, पहला ऑप्शन है common set of character in a closely related group, दूसरा ऑप्शन है common set of character in a group of different ancestry, third option है dissimilar character in closely related group, next option है रैंडम मैटिंग। 12 का सेकंड आंसर सही है और 12 का सेकंड आंसर शिवांश का है। वेल डन शिवांश, बहुत अच्छा कर रहे हो। क्वेश्चन नंबर 13 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है।
एक क्वेश्चन के लिए लेस देन वन मिनट का समय है। Evolutionary convert question number thirteen, thirteen देखिए आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। थर्टीन है, which of the following is a vestigial structure in man. Man में कौन सी वेस्टिजियल स्ट्रक्चर है? पहला ऑप्शन है मसल्स ऑफ ग्लोइटिस, दूसरा ऑप्शन है विजडम टीथ, नेक्स्ट ऑप्शन है इंटेस्टाइन, नेक्स्ट ऑप्शन है ईयर पिन्ना। कौन सी वेस्टिजियल स्ट्रक्चर है? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का सेकंड आंसर सही है, विजडम टीथ, जिसे अक्कल दाढ़ हिंदी में कहते हैं। तो तेरह का सेकंड सबसे पहले किसने दिया है? शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश, बहुत अच्छा कर रहे हो, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर चौदह आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, an example of vestigial organ is. कौन सा इनमें से वेस्टिजियल ऑर्गन का एग्जाम्पल है? पहला ऑप्शन है नेल ऑफ मंकी, दूसरा ऑप्शन है हेयर ऑफ बियर, नेक्स्ट है ear of cow, next option है nictitating membrane of man. Question number चौदह, जल्दी से जवाब दीजिए। चौदह का फोर्थ आंसर सही है। चौदह का फोर्थ सबसे पहले किसने दिया है? शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम, सबको दिन में तारे दिखा रहे हो तुम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, example of vestigial organ in the human body are. Human body में वेस्टिजियल ऑर्गन के एग्जाम्पल पूछे गए हैं। पहला ऑप्शन है विजडम टीथ, दूसरा कामा कॉक्सिक्स, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, नेल। दूसरा ऑप्शन है coccyx, wisdom, wisdom teeth, vermiform appendix और auricular muscularis. Next third option है coccyx, vermiform appendix, wisdom teeth, pancreas. Next option है auricular muscle, coccyx, nail, wisdom. पंद्रह का सेकंड आंसर सही है। और पंद्रह का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने लगाया है? पंद्रह का सेकंड आंसर सबसे पहले स्नेहल पांडे का आया है। वेल डन स्नेहल, बहुत अच्छा कर रही हो। Question number sixteen, question number sixteen आपकी स्क्रीन पर, वेस्टिजियल ऑर्गन आर ऑल. पहला ऑप्शन है होमोलोगस, दूसरा ऑप्शन है एनालोगस, नेक्स्ट ऑप्शन है रूडिमेंट्री, नेक्स्ट ऑप्शन है फिजियोलॉजिकली इंपॉर्टेंट ऑर्गन। बताइए वेस्टिजियल ऑर्गन सभी होते हैं, क्या होते हैं? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का थर्ड आंसर सही है। और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का थर्ड आंसर सबसे पहले शिवांश ने दिया है। Well done Shivansh.
और वेस्टिजियल आर्गन क्या होते हैं? वो आर्गन जो हमारे एंसिस्टर में फंक्शनल थे, लेकिन एंसिस्टर ने उनका यूज छोड़ दिया और धीरे-धीरे वो वर्कलेस आर्गन में कन्वर्ट हो गए। ऐसे आर्गन को क्या कहते हैं? वेस्टिजियल आर्गन कहते हैं। तो 16 का थर्ड आंसर सही है। तो वेस्टिजियल आर्गन का दूसरा नाम है rudimentary organs. Very good Shivansh, बहुत अच्छा। क्वेश्चन नंबर 17, Which of the following is not a vestigial part in human in term of evolution? EVOLUTION के टर्म में कौन सा ह्यूमन में वेस्टिजियल पार्ट नहीं है? पहला ऑप्शन है कॉसिक्स, दूसरा ऑप्शन है फिंगर नेल्स, नेक्स्ट ऑप्शन है एब्डोमेन, नेक्स्ट ऑप्शन है third molar of each side in each jaw. तो क्वेश्चन नंबर 17, 17 का सेकंड आंसर सही है। और सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? 17 का सेकंड आंसर शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश, किसी को बिल्कुल खड़े होने नहीं दे रहे हैं शिवांश आज। Question number 18, which is a set of evidence of EVOLUTION? कौन सा सेट EVOLUTION के प्रमाण हमको देता है? पहला ऑप्शन है होमोलोगस एंड एनालोगस आर्गन, दूसरा ऑप्शन है homologous and vestigial organ, third option है analogous and vestigial organ, next option है ऑल ऑफ द एबव। 18 का बताइए कौन सा आंसर सही होगा? Very good, very good, 18, 18 का वेरी गुड। कौन सा हमको दे रहा है एविडेंस EVOLUTION का? तो होमोलोगस और वेस्टिजियल आर्गन एविडेंस हमको दे देते हैं। तो सेकंड ऑप्शन 18 का सेकंड आंसर सही होगा। सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? 18 का सेकंड शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। 18 का सेकंड आंसर सही है और नो डाउट नो कंफ्यूजन, 18 का सेकंड आंसर सही है। सी क्यों नहीं है? सी इसलिए नहीं है, एनालोगस आर्गन नहीं एविडेंस देते हैं, वेस्टिजियल आर्गन तो देते हैं लेकिन एनालोगस आर्गन से हमें एविडेंस प्राप्त नहीं हो पाते हैं। तो होमोलोगस आर्गन, वेस्टिजियल आर्गन और फॉसिल से हमको EVOLUTION के एविडेंस प्राप्त होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 18 का सेकंड आंसर सही होगा। Next question, क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर आ रहा है और आ गया है Archaeopteryx is a connecting link between. Archaeopteryx किस किस के बीच का कनेक्टिंग लिंक है? पहला ऑप्शन है रेप्टाइल्स एंड मैमल्स, दूसरा option reptiles and amphibians, third option reptiles and birds, next option birds and mammals. तो आर्कियोप्टेरिक्स कनेक्टिंग लिंक है रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स, मतलब 19 का थर्ड आंसर सही है। और 19 का थर्ड आंसर सबसे पहले इजाज का आया है। वेल डन इजाज, बहुत अच्छा आंसर। तो आर्कियोप्टेरिक्स बर्ड्स और रेप्टाइल्स के बीच का कनेक्टिंग लिंक है। क्वेश्चन नंबर 20 आपकी स्क्रीन पर, peripatus is a connecting link between. Peripatus किसके के बीच का कनेक्टिंग लिंक है? एनिलिडा एंड मोलस्का, दूसरा ऑप्शन है Annelida and Helminthes, next option है Annelida and Arthropoda, next option है रेप्टाइल्स एंड मैमल्स। तो <clears throat> पेरीपेटस एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा के बीच का कनेक्टिंग लिंक है। कैसे ये कनेक्टिंग लिंक होते क्या हैं? जब दो के करेक्टर्स पाए जाए। एनिलिडा के करेक्टर्स क्या होते हैं? इनमें एक्सक्रीशन किसके द्वारा होता है? नेफ्रीडिया के द्वारा होता है, और नेफ्रीडिया के द्वारा एक्सक्रीशन होना एनिलिडा का करेक्टर है। तो 20 का थर्ड आंसर सही है। और 20 का थर्ड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? 20 का थर्ड शिवांश ने दिया है। Well done Shivansh, very good, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर 21 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, connecting link between Annelida and Mollusca. Annelida और मोलस्का के बीच में कौन कनेक्टिंग लिंक है? पहला ऑप्शन है नियोपिलाइना, दूसरा ऑप्शन है पेरीपेटस, नेक्स्ट ऑप्शन है पेरीप्लेनेटा, नेक्स्ट ऑप्शन है लेमुलस। तो कनेक्टिंग लिंक एनिलिडा और मोलस्का के बीच में आता है नियोपिलाइना। तो 21 का फर्स्ट आंसर सही है और 21 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से कम समय हम दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 22 सबके लिए खुला मैदान है अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करने का। Connecting link between non chordate and chordate is. Non chordate और कार्डेट के बीच का कनेक्टिंग लिंक कौन है? पहला ऑप्शन है पेरीपेटस, दूसरा ऑप्शन है ब्लेनोग्लॉसस, नेक्स्ट ऑप्शन है टैकीग्लॉसस, नेक्स्ट ऑप्शन है इकाइनोडर्मिस। 22 का सेकंड आंसर सही है ब्लैनोग्लॉसस। यह कार्डेट और नॉन कार्डेट के बीच का कनेक्टिंग लिंक है, क्योंकि कुछ करेक्टर इसमें नॉन कार्डेट के पाए जाते हैं, कुछ कार्डेट के पाए जाते हैं। इससे ये प्रूफ होता है कि कार्डेट का डेवलपमेंट नॉन कार्डेट से हुआ है। तो 22 का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? इजाज ने दिया है। वेल डन इजाज, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर 23।
आपकी स्क्रीन पर आपके लिए प्रतिभा का प्रदर्शन करने के लिए appearance of some ancestral traits in certain individual species is called. पहला ऑप्शन है रिकैपिटुलेशन, नेक्स्ट है रिवर्सन, नेक्स्ट है होमोलॉगी, नेक्स्ट है एनालॉगी। 23 का देखते हैं किसका सही आंसर आता है। 23, 23 का 23 जरा कायदे से देखिए, appearance of some ancestral character सबके गलत आ रहे हैं। कुछ बच्चे ऐसे पैदा हो जाते हैं जिनमें एंसेस्टर के करेक्टर मौजूद होते हैं, जैसे शरीर पर डेंस हेयर का पाया जाना, छोटी सी पूंछ का पाया जाना, बड़े-बड़े कैनाइन टीथ का पाया जाना। तो जब किसी नौबार यंग वंश के अंदर एंसेस्ट्रल करेक्टर मौजूद होते हैं तब उसे क्या कहते हैं, एटाविज्म कहते हैं, और इसी को क्या कहते हैं, रिवर्सन कहते हैं, मतलब एंसेस्टर के करेक्टर का प्रकट होना। और इस टाइप का बच्चा एक रसिया में पैदा हुआ था जिसे लुइस बेबी कहा गया था। तो 23 का सेकंड आंसर सही है। 23 का सेकंड किसी ने नहीं लगाया है और अब जब मैंने बोला है तब लगाना सबने शुरू किया है, इसलिए ये पॉइंट किसी को नहीं जाता है। तो फिर से एक बार सुन लीजिए, अगर कोई बच्चा ऐसा पैदा हो जाता है जिसमें एंसिस्टर के करेक्टर आ जाते हैं, जैसे बॉडी पर बड़े-बड़े बाल का पाया जाना, बड़े कैनाइन टीथ का पाया जाना, छोटी पूंछ का पाया जाना, तो ये एटाविज्म कहलाता है और इसी को क्या कहते हैं, रिवर्सन कहते हैं। और इस टाइप का बच्चा एक रसिया में पैदा हुआ था जो इसे नाम दिया गया था लुइस बेबी, बाद में वो खत्म हो गया था। तो 23 का 23 का सेकेंड आंसर सही था, जो किसी का भी सही नहीं आया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 24, 24 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपके लिए आ चुका है। ध्यान से पढ़िए, अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करिए, गलतियों को रोकिए। The theory of recapitulation means that life history of an animals reflect its evolutionary history. All animals start as an egg. Progeny of an organism resemble its parents. Next option है body parts once lost or regenerate. Question मैंने देखिए रिकैपिटुलेशन की मीनिंग मैंने बताया था कि प्रत्येक एनिमल्स अपनी एम्ब्रियोनिक स्टेज में अपने एंसेस्टर की लाइफ हिस्ट्री को रिपीट करता है। तो क्वेश्चन नंबर 24 का फर्स्ट आंसर सही है और सबसे पहले 24 का फर्स्ट आंसर शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम आज की डेट में।
क्वेश्चन नंबर 25, 25 क्वेश्चन है, the role of embryonic development is given by. Embryonic development में रोल के बारे में किसने बताया था? वान बियर, दूसरा ऑप्शन है हीकल, तीसरा ऑप्शन है मेंडल, नेक्स्ट ऑप्शन है डार्विन। क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने है। 25 का फर्स्ट आंसर सही है। इजाज गलत हो चुका है आंसर। सारिका ठाकुर बिल्कुल सही आंसर है। तो और फादर ऑफ एम्ब्रायोलॉजी किसे कहते हैं? वान बियर को ही फादर ऑफ एम्ब्रायोलॉजी भी कहते हैं। ये बात तुम्हें याद रखना है। फादर ऑफ एम्ब्रायोलॉजी किसे कहते हैं? वान बियर को ही कहते हैं। तो 25 का फर्स्ट आंसर सही है। और 25 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले सारिका ठाकुर ने दिया। Well done Sarika Thakur. Question number 26 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। Ontogeny repeat phylogeny was coined, was coined by, किसने ऑन्टोजेनी रिपीट फाइलोजेनी क्वाइंड किया था? पहला ऑप्शन है डार्विन, दूसरा ऑप्शन है लैमार्क, तीसरा option Morgan, next option Haeckel. जल्दी से बताइए किसने ontogeny repeat phylogeny term use किया था? तो ये चीज सबसे पहले हीकल ने कहा था, हीकल ने कहा था। क्वेश्चन नंबर 26 का फोर्थ आंसर सही है। और 26 का फोर्थ आंसर सबसे पहले शिवांश का आया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर 27 आपकी स्क्रीन पर अपनी प्रतिभा को दिखाने के लिए, अपनी गलतियों को रोकने के लिए ये क्वेश्चन है। Darwin finches provided a excellent evidence in favor of evolution. This evidence come from the field of, पहला ऑप्शन है एनाटॉमी, दूसरा ऑप्शन है बायोजियोग्राफी, तीसरा ऑप्शन है एम्ब्रायोलॉजी, नेक्स्ट ऑप्शन है पैलेंटोलॉजी। आपका आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर 27 का सेकंड आंसर सही है और शिवांश ने सबसे पहले आंसर दिया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। शिवांश बहुत अच्छा आंसर दे रहे हो और सबको दिन में तारे दिखा रहे हो। Very good Shivansh. Occurrence of endemic species in South America and Australia is due to, पहला ऑप्शन आया है प्रोग्रेसिव EVOLUTION, दूसरा ऑप्शन है कॉन्टिनेंटल सेपरेशन, थर्ड ऑप्शन है absence of terrestrial route to these places, next option है extinction of these species in other region. Question number 29 का देखते हैं किसका आंसर आता है सही। 29 का सेकंड आंसर सही है। Well done, well done. 29 का सेकंड आंसर सही है। और 29 का सेकंड आंसर किसने दिया है ये मुझे देखना पड़ेगा। 29 का सबसे पहले, अच्छा 28 है, 28 का सेकंड आंसर सही है, वेरी गुड। और 28 का सेकंड आंसर सबसे पहले सार्थक ने दिया है। वेल डन सार्थक, जितनी तारीफ करो उतनी कम। 28 का सेकंड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 29 अब आया है, हम गलत पढ़ लिए थे। Study of fossils is called. Fossils की स्टडी को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है ऑर्गेनिक EVULUTION, दूसरा ऑप्शन है हर्पेटोलॉजी, नेक्स्ट ऑप्शन है साइटोलॉजी, नेक्स्ट ऑप्शन है पैलेंटोलॉजी। तो प-, <clears throat> क्वेश्चन नंबर 29 का कौन देता है जवाब, देखते हैं सबसे पहले 29 का जवाब देखते हैं। 29 का फोर्थ ऑप्शन सही है और फोर्थ ऑप्शन 29 का सबसे पहले किसने दिया है? इजाज ने दिया है। Well done Ijaz, very good, जितनी तारीफ करो उतनी कम। और एक बात देखें, बता दे तुम्हें, फादर ऑफ पैलेंटोलॉजी कौन कहलाते हैं? लियोनार्डो डा विंसी को कहा जाता है। फिर से सुन लीजिए, फादर ऑफ पैलेंटोलॉजी किसे कहते हैं? लियोनार्डो डा विंसी कहते हैं। और दूसरा क्वेश्चन इसी पर है, फाउंडर ऑफ पैलेंटोलॉजी कौन कहलाते हैं? क्यूवियर कहलाते हैं। फाउंडर ऑफ पैलेंटोलॉजी क्यूवियर कहलाते हैं। तीसरा ऑप्शन है Birbal Sahni institute of palaeontology कहाँ पर पाई जाती है? लखनऊ में पाई जाती है। लखनऊ यूनिवर्सिटी में एक अलग ब्रांच बनाई गई है जिसे Birbal Sahni institute of palaeontology कहा जाता है। यह तीनों क्वेश्चन कभी भी आपसे पूछे जा सकते हैं। फिर से एक बार, फिर से सुन लीजिए एक बार, मैंने क्या बताया, फाउंडर ऑफ पैलेंटोलॉजी कौन कहलाते हैं? क्यूवियर कहलाते हैं। फादर ऑफ पैलेंटोलॉजी कौन कहलाते हैं? लियोनार्डो डा विंसी कहलाते हैं। और Birbal Sahni institute of palaeontology located in Lucknow university. Lucknow university में एक अलग से ब्रांच बनाई गई है जैसे Birbal Sahni institute of palaeontology कहा जाता है। ये सारे पॉइंट याद रखना है इजाज। क्वेश्चन नंबर 30 आ गया क्वेश्चन वही जो हमने अभी बताया था, बीरबल साहनी वर्क ऑन। पहला ऑप्शन है फॉसिल्स प्लांट, दूसरा ऑप्शन है एल्गी, नेक्स्ट ऑप्शन है ब्रायोफाइट, नेक्स्ट ऑप्शन है एंजियोस्पर्म। बदला हुआ क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30। 30 का फर्स्ट आंसर सही है, सबसे पहले इजाज का आंसर आया। वेल डन इजाज, बहुत अच्छा कर रही हो। Question number 31, Birbal Sahni institute of palaeontology is situated in, अभी बता चुके हैं न्यू दिल्ली, दूसरा option Lucknow, next option Kolkata, next option Kanpur. 31 का सेकेंड आंसर, 31 का सेकेंड आंसर सही है, अभी बताया था और इजाज ने बिल्कुल सही पकड़ लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Founder of modern palaeontology was, पहला ऑप्शन है जॉर्ज क्यूवियर, दूसरा ऑप्शन है हक्सले, तीसरा ऑप्शन है डॉबजॉन्स्की, नेक्स्ट ऑप्शन है हीकल।
बत्तीस का अभी अभी मैंने एक्सप्लेन किया था, बत्तीस का फर्स्ट आंसर सही है जॉर्ज क्यूवियर। क्यूवियर दो बार प्रिंट हो गया है, तो फर्स्ट आंसर सही है बत्तीस का फर्स्ट। सबसे पहले बत्तीस का फर्स्ट इजाज का है, well done Ijaz. Next question है थर्टी थ्री आपकी स्क्रीन पर, आपके लिए अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्या दिया गया है? The phenomenon of industrial melanism demonstrate. पहला ऑप्शन है नेचुरल सिलेक्शन, दूसरा ऑप्शन है induce mutation, reproductive isolation, next option है जियोग्राफिकल आइसोलेशन। थर्टी थ्री का फर्स्ट आंसर सही है और थर्टी थ्री का फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है? थर्टी थ्री का फर्स्ट आंसर इजाज ने दिया है। Well done Ijaz, very good, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आपकी स्क्रीन पर आपके लिए आ चुका है। सो समझ के आंसर दीजिए, एक चाहे एक क्वेश्चन हम तुम्हारे लिए लाए हैं। The change of the lighter coloured variety of peppered moth western Betularia, Betularia area of area to it darker variety is due to. चार ऑप्शन दिए गए हैं, देखना है कौन सा ऑप्शन सही है। तो चौंतीस का सेकंड ऑप्शन सही है, थर्टी फोर का second option mutation of single man Mendelian gene for survival in smoke, second option सही है। और सेकंड ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है? थर्टी फोर का सेकंड ऑप्शन सबसे पहले दिया है शिवांश ने। वेल डन शिवांश, थर्टी फोर का सेकंड ऑप्शन आपने दिया है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, सेकंड आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ध्यान देना सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Organic EVOLUTION means, organic EVOLUTION का अर्थ क्या है? History of race, development of race, progressive development of race, history and develop of race with variation. Thirty five आपके सामने आ चुका है और थर्टी फाइव का फोर्थ आंसर सही, सही है। और थर्टी फाइव का फोर्थ आंसर सबसे पहले सार्थक का आया है। वेल डन सार्थक, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, अपनी प्रतिभा को दिखाने का पूरा मौका MishraClasses की तरफ आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। Thirty six, the book philosophy zoologic, philosophy zoologic book किसकी है, किसने लिखा था? ह्यूगो डेब्रीस, दूसरा ऑप्शन लैमार्क, तीसरा option Mendel, next option Haeckel. 36 question आपकी स्क्रीन पर है और ये बुक किसकी है? 36 का सेकंड आंसर सही है, ये बुक लैमार्क की है। और सबसे पहले 36 का सेकंड आंसर किसने दिया है? स्नेहल पांडे ने दिया है। वेल डन स्नेहल, बहुत अच्छा क्वेश्चन और उतना अच्छा जवाब। Lamarck theory of EVOLUTION is called. EVOLUTION की लैमार्क की थ्योरी को क्या कहा जाता है? 37 क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है थ्योरी ऑफ स्पेशल क्रिएशन, दूसरा ऑप्शन है survival of fittest, third option है inheritance of acquired character, next option है नन ऑफ दिस। 37 का थर्ड ऑप्शन सही है, इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड करेक्टर। और थर्ड ऑप्शन सबसे पहले 37 का किसने दिया है? अरफा हसन ने दिया है। Well done Arfa Hasan. Question number 38 आपकी स्क्रीन पर, एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से कम समय दे रहे हैं। 38 question, the concept of inheritance of acquired character was developed by. पहला ऑप्शन है अरिस्टोटल, दूसरा है अगस्त वीजमान, नेक्स्ट है लैमार्क, नेक्स्ट है चार्ल्स डार्विन। 38 का देखते हैं किसका आंसर थर्ड आंसर सही है। और 38 का थर्ड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? सार्थक ने दिया है। वेल डन सार्थक, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर 39 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। The theory of use and disuse of organ was given by, मतलब यूज एंड डिसयूज ऑर्गन की थ्योरी सबसे पहले किसने दिया था? पहला ऑप्शन है लैमार्क, दूसरा ऑप्शन है वीजमान, नेक्स्ट ऑप्शन है Darwin, next option Hugo de Vries. ये थ्योरी किसने दिया था? लैमार्क ने दिया था। तो कौन सा आंसर सही होगा? 39 का फर्स्ट आंसर सही है। और 39 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है? शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40 आपकी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से कम समय हम दे रहे हैं। Which one does not favour Lamarckism concept of inheritance of acquired character? कौन सा कॉन्सेप्ट इनहेरिटेंसी ऑफ करेक्टर के फेवर में नहीं है? पहला ऑप्शन है limbless, absence of limb in snake, दूसरा ऑप्शन है presence of web toes in aquatic birds, next option है मिलेना melanisation of, uh, क्या है, papad moth in industrial area. Third option है lack of pigments in cave devils. देखना है क्वेश्चन नंबर 40, बिल्कुल बहुत परफेक्ट क्वेश्चन आया है और 40 का देखते हैं किसका आंसर सही है। 40 का very good very good, question number 40 का थर्ड आंसर सही है। और थर्ड आंसर सबसे पहले किसने दिया है 40 का? शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश। तो 40 का थर्ड आंसर तुमने दिया है और वेरी गुड, आज बहुत बढ़िया बढ़िया आंसर दे रहे हो आप। Question number 41, discovery of which the following in 1980 predicted the existence of RNA world during early stage of evolution. पहला ऑप्शन है RNA is not found in all cells. दूसरा ऑप्शन है RNA has enzymatic properties. Third option है in some viruses RNA is genetic material. Next option है mRNA, tRNA, rRNA synthesis, synthesize protein. देखते हैं क्वेश्चन नंबर 41 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और 41 का आंसर सेकंड सही है। और सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? अच्छा, 41, क्वेश्चन नंबर 41 का सेकंड आंसर सही है। और 41 का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? इजाज नहीं, सबसे पहले 41 का सेकंड ऑप्शन शिवांश, शिवांश का है। वेल डन शिवांश, ये आंसर आपके खाते में जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर 42, पूरी प्रतिभा दिखाने का मौका पूरा पूरा। The first attempt to solve the problem of mechanism of organic evolution was made by, पहला ऑप्शन है लैमार्क, दूसरा डार्विन, तीसरा वेलिस, नेक्स्ट ओपेरिन। 42 क्वेश्चन आपके सामने है। देखते हैं ऑर्गेनिक EVOLUTION 42 का क्या तुम लोगों का जवाब आ रहा है। 42 क्वेश्चन है, the first attempt to solve the problem of mechanism of organic evolution was made by, तो सबसे पहले लैमार्क ने काम किया था, लैमार्क के बाद डार्विन आए थे। पूरी हिस्ट्री एक बार हम तुमको समझाए दे रहे हैं। लैमार्क ने सबसे पहले EVOLUTION के ऊपर वर्क किया था और लैमार्क का क्यों फेल हो गया, इनहेरिटेंसी ऑफ एक्वायर्ड करेक्टर के कारण इनका लाभ फेल हो गया था और तब डार्विन आए थे। तो सबसे पहले लैमार्क ने दिया था, उसके बाद डार्विन ने दिया था। ध्यान रखना आपको, डार्विन ने सबसे पहले नहीं दिया था। तो 42 का फर्स्ट आंसर सही है और फर्स्ट आंसर सबसे पहले 42 का देखते हैं किसका आया है। इजाज का आया है आंसर। वेरी गुड इजाज, ये पॉइंट तुम्हारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ये बात ध्यान रखना, EVOLUTION के ऊपर सबसे पहले वर्क किसने किया था? लैमार्क ने किया था। और एक बार तो ये पूछ लिया गया था लैमार्क कहाँ के रहने वाले थे, तो ये फ्रांस के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन 43 आपकी स्क्रीन पर ये रहा। 43 क्वेश्चंस ये रहा, बहुत जल्दी आंसर दीजिए। वेरी गुड, बहुत अच्छे आंसर दे रहे हो। The scientist cut the tail of mice but their young ones has tail, he disprove the theory of. तो कौन से साइंटिस्ट ने चूहे की पूंछ काटा? कई जनरेशन तक, 80 जनरेशन तक चूहों की पूंछ काटते रहे, लेकिन कोई भी ऐसा चूहा पैदा नहीं हुआ जिसमें टेल न हो। यह एक्सपेरिमेंट किसने किया था? यह एक्सपेरिमेंट किसने किया था जल्दी से बताइए। 43 तो वेलिस ने किया था ये एक्सपेरिमेंट, और वेलिस ने सबसे ज़्यादा विरोध किया था। तो 43 का थर्ड आंसर सही है। वेरी गुड, सभी के आंसर सही आ रहे हैं, जितनी तारीफ करो उतनी कम। और 43 का थर्ड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? सबसे पहले 43 का थर्ड आंसर जो फर्स्ट नंबर देने के लिए अभी तक बहुत व्याकुल थी वो लड़की है सिमरन हैरानी। सिमरन हैरानी का सबसे पहले आंसर आया है, सही आंसर आया। Well done Simran Hairani. Question number 44 आपके स्क्रीन पर आ चुका है। Theory of continuity and germ plasm was propose by, तो theory of continuity of germ plasm किसने दिया था? अगस्त वीजमान ने। दूसरा ऑप्शन है जॉर्ज मेंडल ने। Next option Lamarck, next option Darwin. बताइए 44 का क्या होगा जवाब? फर्स्ट आंसर सही है। Well done, well done, well done. तो 44 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है? सार्थक ने दिया है। सार्थक, जितनी तारीफ करो उतनी कम तुम्हारी। क्वेश्चन नंबर 45 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। 45 क्वेश्चन आप देखिए, plant of Galapagos Island resemble most closely to the plant of, पहला आप प्लेनेट ऑफ, पहला ऑप्शन है साउथ अमेरिका, दूसरा ऑप्शन है नॉर्थ अमेरिका, तीसरा ऑप्शन है एशिया, नेक्स्ट ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया। 45 क्वेश्चन का फर्स्ट आंसर सही है और फर्स्ट आंसर सबसे पहले दिया है अरफा हसन ने। वेल डन अरफा हसन, बहुत अच्छे जवाब दे रही हो। क्वेश्चन नंबर 46 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए।
46 क्वेश्चन जल्दी से जवाब दीजिए, आपकी स्क्रीन पर आ गया है, क्योंकि एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से कम समय। Weismann cut off the tail of mice generation after generation, but tails neither dis-, disappeared nor shortened, showing that mutation theory is wrong. Next option, Darwin was correct. Next option, tail is essential organ, Lamarckism was wrong. Fourth option सही है 46। 46 का फोर्थ ऑप्शन सही है। लैमार्क ने जो थ्योरी दिया था वो गलत थी, डिस्प्रूव कर दिया गया था, तो 46 का फोर्थ आंसर सही है। Well done, well done, well done. तो देखते हैं 46 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है। 46 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले सार्थक का आया है। वेल डन सार्थक, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर 47 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। 47 क्वेश्चन है, natural selection theory was propose by Darwin along with, मतलब डार्विन के साथ में नेचुरल सिलेक्शन थ्योरी किसने दी थी? और एक है वैलिस, दूसरा मेंडल, तीसरा मॉर्गन, नेक्स्ट लैमार्क। तो 47, 47 जल्दी बताइए, फोर्टी, 47 का फर्स्ट आंसर सही है, मतलब नेचुरल सिलेक्शन डार्विन और वैलिस दोनों ने मिलकर कहा था, तो फर्स्ट आंसर सही है। तो 47 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है? 47 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले आया है प्रांजल सिंह का। Well done Pranjal, very good, बहुत देर बाद आपका आंसर देखने को मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर 48 क्वेश्चन, टाइमिंग 1 मिनट से कम। The idea of survival, survival of fittest was originated presented by, पहला ऑप्शन माल्थस, दूसरा option Lyell, next option Spencer, next option Darwin. तो सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट आइडिया किसने दिया था? तो 48 का थर्ड आंसर सही है, हर्बर्ट स्पेंसर ने कहा था। और डार्विन ने इसी को क्या कहा था? नेचुरल सिलेक्शन कहा था। मतलब दोनों की मीनिंग सेम है। डार्विन ने इसी को नेचुरल सिलेक्शन कहा था और हर्बर्ट स्पेंसर ने सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट कहा था। तो 48 का थर्ड आंसर सही है। और 48 का थर्ड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? 48 का थर्ड ऑप्शन सबसे पहले सार्थक का आया है। वेल डन सार्थक, बहुत आंसर सही है तुम्हारा। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर 49 क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है।
The Galapagos Island was associated with. Galapagos Island किससे संबंधित है? पहला ऑप्शन है लैमार्क, दूसरा ऑप्शन डार्विन, तीसरा option Wallace, next option Mendel. Question number 49, 49 का सेकंड आंसर सही है, ये डार्विन से संबंधित है। तो 49 का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया? स्नेहल पांडे ने दिया है। वेल डन स्नेहल, ये तुम्हारा जवाब सही है। क्वेश्चन नंबर 50 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए आ रहा है। Darwin was influenced by reading the essay of. Darwin ने किसके निबंध को पढ़कर काफी प्रभावित हुए थे? पहला ऑप्शन है वैलिस, दूसरा स्पेंसर, तीसरा मेंडल, नेक्स्ट माल्थस। तो क्वेश्चन नंबर 50 का फोर्थ पॉपुलेशन पर ऐसे माल्थस ने लिखा था। तो 50 का फोर्थ आंसर सही है। और 50 का फोर्थ आंसर सबसे पहले किसने दिया है? फोर्थ ऑप्शन 50 का सबसे पहले स्नेहल पांडे का आया है। Well done Snehal. Next question आपकी स्क्रीन पर 51, 51 देखा जाए क्या आंसर है। Who who wrote, wrote the book of Origin of Species? Origin of Species book किसकी है? पहला ऑप्शन है लैमार्क, दूसरा वैलिस, तीसरा मेंडल, नेक्स्ट डार्विन। 51 का फोर्थ ऑप्शन सही है। 51 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है? शिवांश ने दिया है। Well done Shivansh. Question number 52 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। 52 क्वेश्चन देखिए, Darwin travelled in which ship? Darwin ने किस शिप के ऊपर अपनी किस ट्रेवल किया था, किस पर जॉब किया था? पहला है, पहला ऑप्शन है एच एन एस ईगल, दूसरा ऑप्शन है डी मेस्ट्रिका, नेक्स्ट ऑप्शन है H M S Beagle, next option है टाइटैनिक। तो थर्ड आंसर सही है 52 का third option H M S Beagle के ऊपर इन्होंने विश्व सर्वेक्षण की यात्रा की थी। तो 52 का थर्ड आंसर किसका सही है? 52 का थर्ड आंसर सबसे पहले आया है इजाज का। वेल डन इजाज, बहुत अच्छा जवाब दे रही हैं। क्वेश्चन नंबर 53 आपकी स्क्रीन पर। 53 क्वेश्चन देखिए क्या है, adaptation of species is its. पहला ऑप्शन है एक्वायर्ड करेक्टर, दूसरा ऑप्शन है एक्डाइसिस, नेक्स्ट ऑप्शन है हेरिडिटी करेक्टर्स, नेक्स्ट ऑप्शन है मेटामॉर्फोसिस। 53, 53 देखिए 53 का फर्स्ट ऑप्शन सही है, एक्वायर्ड करेक्टर सही आंसर है। तो 53 का फर्स्ट आंसर सही है। और फर्स्ट आंसर किसने दिया है? 53 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले दिया है एक मिनट अभी देखे ले रहे हैं। 53 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले आया है शिवांश का आया है। Well done Shivansh, very good. एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से कम समय हम दे रहे हैं। 54 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपके लिए आ चुका है। Darwin book Origin of Species was publish in, Darwin की बुक ओरिजिन ऑफ स्पीसीज कब पब्लिश हुई थी? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो 54 का सेकंड आंसर सही है। 54 का सेकंड आंसर क्या है? 1859 में पब्लिश की गई थी। तो 54 का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? 54 का सेकंड ऑप्शन सबसे पहले शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 55 आपकी स्क्रीन पर। Galapagos Island was located in the, Galapagos Island कहाँ लोकेटेड है? मेडिटेरियन सी, दूसरा पैसिफिक ओशन, नेक्स्ट है अटलांटिक ओशन, नेक्स्ट है इंडियन ओशन। 55 का सेकंड आंसर सही है और 55 का सेकंड आंसर सबसे पहले शिवांश का आया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। और क्वेश्चन नंबर 56 आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। 56 क्वेश्चन देखा जाए क्या है? Mutation theory explaining organic evolution was propose by. Mutation theory जो ऑर्गेनिक EVOLUTION थ्योरी दिया, mutation theory explain organic evolution was propose by. पहला ऑप्शन है ह्यूगो डेब्रीस, दूसरा ऑप्शन है लुइस पास्चर, तीसरा option Darwin, next option Harvey. तो 56 का फर्स्ट आंसर सही है ह्यूगो डेब्रीस। और ह्यूगो डेब्रीस को ही क्या कहा जाता है? फादर ऑफ म्यूटेशन कहा जाता है। फादर ऑफ म्यूटेशन किसे कहते हैं? ह्यूगो डेब्रीस को कहते हैं। और ह्यूगो डेब्रीस ने अपना एक्सपेरिमेंट इवनिंग प्रिमरोज प्लांट पर किया था। और इवनिंग प्रिमरोज प्लांट का बोटेनिकल नेम क्या है? आइनोथोरा लैमार्कियाना। तो 56 का फर्स्ट आंसर सही है। और 56 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है? सार-, सारिका ने दिया है। वेल डन सारिका, जितनी तारीफ करो उतनी कम। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। Question number 57, Hugo de Vries pioneered the theory of mutation to explain the mechanism of evolution. Material on which he had experimented was. अभी मैंने बताया है ह्यूगो डिव्रीस ने अपना एक्सपेरिमेंट इवनिंग प्रिमरोज पर किया था और इवनिंग प्रिमरोज का बोटेनिकल नेम क्या है? आइनोथोरा लैमार्कियाना। तो 57 का फोर्थ ऑप्शन सही है। और 57 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है? शिवांश ने दिया है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर 58 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है।
58 क्वेश्चन है, Hugo de Vries gave his mutation theory in organic evolution while working on. अब से इसका बोटेनिकल नाम दे दिया हमने है, तो 58 का थर्ड आंसर सही है, आइनोथोरा लैमार्कियाना। तो 58 का थर्ड आंसर सबसे पहले सिमरन हैरानी का आंसर आया है। Well done Simran Herani. Next question 59 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। 59 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, विच बेस्ट डिस्क्राइब स्टेट। देखते हैं किसने सबसे बढ़िया डिस्क्राइब किया है स्ट्रेटा को। तो <clears throat> पहला ऑप्शन है sedimentary rock layer that contain fossils, दूसरा ऑप्शन है sedimentary rock layer that all date from the same historical time, third option है molten rock that contain radioactive material and is dangerous to the health of human, next option है all of these are correct. तो 59, 59 का कौन सा ऑप्शन सही होगा? 59 का फर्स्ट ऑप्शन सही है। 59 का फर्स्ट ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है? स-, सारिका का जवाब आया है 59 का फर्स्ट। वेल डन। 59 का सारिका ने आंसर दिया है, जितनी तारीफ करो उतनी कम सारिका। 59 का फर्स्ट आंसर सही। क्वेश्चन नंबर 60 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए आ चुका है। Nobel prize winner for radioactive carbon method is. Radioactive carbon method के लिए या डिस्कवरी के लिए किसको नोबेल प्राइज दिया गया था? पहला ऑप्शन है बोल्टवुड, दूसरा है W F Libby, next option है रिचर्ड लेकी, नेक्स्ट ऑप्शन है फुअर रोड। तो 60 क्वेश्चन आपके सामने है और 60 का सेकंड आंसर सही है। 60 क्वेश्चन का सेकंड आंसर सही है और सेकंड जवाब अभी किसी का नहीं आया है। 60 का सेकंड आंसर सही है, बोल्टवुड को नोबेल प्राइज दिया गया था। तो सेकंड आंसर सही है, ये याद करना है इजाज। आप सभी सेकंड लगा रहे हैं, मैंने बोल दिया है। अब बताइए किसके कितने गलत हुए हैं, किसके कितने सही हुए हैं, जल्दी से बताइए। और तुम सभी को मालूम है संडे को महामैराथन क्लास होगी 21 मार्च से। महामैराथन क्लास 500 क्वेश्चन लगातार कराएँगे नॉन स्टॉप। जिन लोगों को बायो की प्रैक्टिस करनी है, NEET में कमाल करना है, 21 मार्च को लाइव क्लास में अटेंड हो और ऐसे मौके बार-बार नहीं आएँगे। Very good Snehal Pandey, 60 सिक्सटी क्वेश्चन ये है, सिक्सटी क्वेश्चन ये पूछा गया है किस Nobel prize winner for radioactive carbon method, मतलब रेडियो एक्टिव कार्बन मेथड की डिस्कवरी के लिए किसको नोबेल प्राइज दिया गया था? तो बोल्ट वुड को दिया गया था। फर्स्ट आंसर सही है, फर्स्ट आंसर सही है, ध्यान रखना, फर्स्ट आंसर सही है। जल्दी से बताइए किसके कितने गलत हो रहे हैं, किसके कितने सही हो रहे हैं। और जैसा कि आपको मालूम है महामैराथन 21 मार्च से शुरू होगा। नहीं, डेली नहीं होगी, संडे टू संडे होगा, संडे टू संडे महामैराथन क्लास संडे टू संडे होगी। वेरी गुड सार्थक। और शिवांश ने कहा तीन इनकरेक्ट हैं। वेरी गुड, वेरी गुड, सही कर रही हो। इजाज ने सही कहा, डेली नहीं होगी, संडे टू संडे क्लास होगी। सिमरन ईरानी चार इनकरेक्ट है। वैसे हंड्रेड परसेंट लाइन पे हो सिमरन ईरानी, लेकिन गलतियां अपने को और रोकना है। स्नेहल की भी चार गलतियां हैं। नेक्स्ट प्रांजल सिंह के चार इनकरेक्ट हैं। सभी लोग ज़्यादातर चार पर आए हो। इजाज चार पांच गलत हैं। गलतियां अपने को रोकना है, हर हालत में रोकना है। बायो के हम तुमको असली मास्टर बना के छोड़ेंगे, ये मेरा तुमसे वादा है। और NEET के अंदर एक अच्छी खासी रैंक आपको गेन हो, करनी होगी। बस लगातार पुराने क्वेश्चन को देखते रहिए और अपनी कमियों को दूर करिए, और कमियों को दूर करोगे हंड्रेड परसेंट सिमरन ईरानी NEET के अंदर एक बहुत बढ़िया स्कोर आप गेन करेंगे। बस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करती रहिए, एनसीईआरटी पढ़ती रहिए, बस इसके अलावा और कुछ नहीं करना है। NEET में टॉप करोगे सभी लोग। और देखते हैं समीर MishRA CLASSES चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पर जो भी लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, वीडियो को अपने अपने ग्रुप में शेयर कर लीजिए। और thank you मेरी तरफ से लग जाइए ये सोच करके कि एग्जामिनेशन मेरा कल है, ये सोच करके लगिए कि एग्जाम मेरा कल है, ये मत सोच करके लगिए एग्जाम मेरा मई जून में है।